हेलो गाइज, क्या आपका शॉर्ट चैनल है? क्या आप उसके लिए वीडियो बनाते हैं? वीडियो बनाने के बाद आपका शॉर्ट्स वीडियो क्यों नहीं वायरल हो रहा है? आपका शॉर्ट्स वीडियो क्यों नहीं शॉर्ट्स फीड में जा रहा है? शॉर्ट्स फीड में जाने के बाद भी आपका वीडियो वायरल नहीं हो रहा है, उस पर एवरेज ड्यूरेशन कम है। एवरेज ड्यूरेशन कम रहने के कारण आपका शॉर्ट्स फीड में जाने के बाद भी यूट्यूब उसको प्रमोट नहीं कर रहा है। थोड़े बहुत व्यूज आ रहे हैं और रुक जा रहे हैं, आखिर क्यों? जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर हम आपसे शेयर करने आए हैं वो कुछ सेटिंग्स के बारे में। वो कौन से सेटिंग्स है जिससे आपका वीडियो वायरल हो सकता है, आपका वीडियो शॉर्ट्स फीड में जाने के बाद वीडियो उसको प्रमोट यूट्यूब करेगी। मैं आपको पूरे चार सेटिंग दोस्त बताने जा रहा हूँ जिससे आपका शॉर्ट्स फीड में जाने के बाद यूट्यूब उस वीडियो को प्रमोट करेगी। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त Sanjay Kumar, आप देख रहे हैं sanjaykevideo। दोस्तों वीडियो में जाने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पर दबा के ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाते रहते हैं जिसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। दोस्तों वीडियो को लंबा नहीं करते हैं और सीधे पॉइंट पर आते हैं। वो कौन सारे पॉइंट्स है, वो कौन सा ट्रिक है, वो कौन से सेटिंग्स है जिससे हमारा वीडियो शॉर्ट्स फीड में आएगा, हमारे वीडियो को यूट्यूब प्रमोट करेगी, हमारे वीडियो पर शॉर्ट्स फीड से व्यूज आएंगे। तो दोस्तों पहला सेटिंग्स है डिस्क्रिप्शन। दोस्त हम लोग जो शॉर्ट्स बनाते हैं, शॉर्ट्स बनाते हैं तो शॉर्ट्स में जो आप टाइटल देते हैं, टाइटल देते हैं सेम दोस्त वही टाइटल को कॉपी करके पेस्ट आपको कर देना है डिस्क्रिप्शन में, क्योंकि दोस्त बहुत लोग ऐसा नहीं करते हैं, सिर्फ टाइटल डालते हैं, एक हैशटैग डालते हैं और वीडियो को अपलोड कर देते हैं, जिसके कारण हमारा वीडियो वायरल नहीं हो पाता है। डिस्क्रिप्शन बहुत बड़ा पॉइंट है दोस्तों। डिस्क्रिप्शन ऐसा है कि ज़रूरी नहीं है कि आपके वीडियो पर जो व्यूज आएंगे वो शॉर्ट्स फीड से भी आएंगे, वो ब्राउज फीचर से भी आ सकते हैं, यूट्यूब रिकमेंडेशन से भी आ सकता है। अगर हमारा जो ऑडियंस है वो आप यूट्यूब में जाके सर्च मारते हैं, जैसा क्या है कि आपका शॉर्ट्स फीड में जाने के बाद जो व्यूज आते हैं उसके बाद भी अगर कोई ऑडियंस हो जो हमारे यूट्यूब में सर्च मारते हैं, सर्च मारते हैं तो वहाँ भी यूट्यूब आपके वीडियो शॉर्ट्स वीडियो को प्रमोट करती है, वहाँ उसके शॉर्ट्स में आती है। पहला पॉइंट है कि अपने डिस्क्रिप्शन में पूरा लिखें, डिस्क्रिप्शन में आप टैग लगाएं, वहाँ पर हैशटैग लगाएं, वहाँ पर क्यूरीज लिखें, जिससे हमारा वीडियो को सर्च में ज़्यादा जाए, यूट्यूब हमारे वीडियो को सर्च में ज़्यादा भेजे, रिकमेंड करे। इसलिए डिस्क्रिप्शन पहला पॉइंट है दोस्तों, आप डिस्क्रिप्शन पर ज़रूर फोकस करें और वहाँ पर ज़रूर लिखें। अब हम चलते हैं दूसरे पॉइंट की तरफ। दूसरा पॉइंट हम लोग का है पेंसिल आइकन। हम लोग जो यूट्यूब पर शॉर्ट्स वीडियो को अपलोड करते हैं तो जब अपलोड करते हैं तो वहाँ पर आप देखते होंगे बायां साइड में आपका एक पेंसिल आइकन बनता होगा। वहाँ शॉर्ट्स वीडियो में हम लोग थंबनेल नहीं लगाते हैं, लेकिन, लेकिन वहाँ पर क्या है कि सबसे बड़ा पॉइंट है कि पेंसिल बटन जो ऑप्शन देती है उस पेंसिल बटन पर क्लिक करके हम लोग का जो शॉर्ट्स वीडियो है उस पर जो बेस्ट पॉइंट जिस पर ऑडियंस अट्रैक्ट हो, जिससे हमारे ऑडियंस अट्रैक्ट होंगे, वो चीज़ को हम लोग वहाँ पर फोकस में ला सकते हैं। वीडियो को आगे आगे बढ़ा के जो उसमें मेन पॉइंट हो, जो अट्रैक्टिव, आप वीडियो बनाते हैं, शॉर्ट्स वीडियो बनाते हैं, उसमें कोई ऐसा पॉइंट होगा जो अट्रैक्टिव होगा जिससे हमारे ऑडियंस उसको देख के आएंगे। जैसे सपोज that हम लोग लॉन्ग वीडियो में थंबनेल बनाते हैं तो हम लोग का thumbnail first impression, first impression is last impression दोस्तों, यानी फर्स्ट इंप्रेशन अगर आपका सही जाता है तो वहाँ पर ऑडियंस आपके आते हैं। तो हम क्यों थंबनेल जो बनाते हैं लॉन्ग वीडियो, तो शॉर्ट्स वीडियो में भी थंबनेल लगता है, उसका भी सब प्रोसेस है, उसमें भी लगते हैं थंबनेल, लेकिन अधिकांश लोग नहीं लगाते, हम लोग भी नहीं लगाते। तो क्यों ना हमको जो यूट्यूब वहाँ पर ऑप्शन हमको देती है एक पेंसिल आइकन की, जो हमारा बेस्ट पॉइंट होगा जो वीडियो का, उस पॉइंट पर जाके हमको सेव कर देना है, जिससे हमारा ऑडियंस जो उसके सामने जाएगा वो फोकस में रहेगा, वो वहाँ पर आपका ऑडियंस रिटेंशन बढ़िया आएगा। क्योंकि वहाँ पर जो थंबनेल पर, थंबनेल नहीं उसको कहेंगे, उसको वहाँ पर जो आपका मेन पॉइंट रहेगा उस पर उसको अट्रैक्ट होगी ऑडियंस। ऑडियंस जब आपकी अट्रैक्ट होगी तो वो वीडियो पर क्लिक करेगी, वीडियो पर क्लिक करेगी तो आपका ऑडियंस रिटेंशन ज़्यादा जाएगा। तब वहाँ पर क्या होगा कि youtube, youtube आपके वीडियो को रिकमेंड करेगी। तो दोस्तों मेरा दूसरा पॉइंट कैसा आपको लगा ज़रूर हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। ये सब भी पॉइंट बहुत ही मार्केबल पॉइंट है, ना कि लास्ट में जो बताऊंगा वो मार्केबल है, लेकिन ये भी पॉइंट सब ज़रूरी है। इसलिए ऐसा नहीं कि आप लास्ट में जाके देख ले वीडियो कि इन्होंने क्या बताया मैं वो सुन लेता हूँ, बाकी नहीं। मैं आपको चार पॉइंट बता रहा हूँ, आप वीडियो में बने रहें। दूसरा पॉइंट आप हो गया, पहला हो गया डिस्क्रिप्शन, दूसरा हो गया पेंसिल। अब हम बात करते हैं तीसरे पॉइंट्स की। दोस्तों हमारा तीसरा पॉइंट है वीडियो लेंथ। हम लोग जो वीडियो बनाते हैं दोस्तों, तो हम वीडियो को लेंथ क्या देते हैं उस पर बहुत बड़ा पॉइंट रहता है, बहुत बड़ा मायने रखता है हमारा वीडियो लेंथ। उसी पर यूट्यूब वीडियो को रिकमेंड करती है, उसी पर हमारा व्यूज आते हैं उस वीडियो के अनुसार। अब ऐसा है कि हम 60 सेकंड का वीडियो बनाते हैं, क्योंकि शॉर्ट्स वीडियो हाईएस्ट 60 सेकंड का होता है। हम 60 सेकंड का बना दिए, अब उसमें ऑडियंस क्या है, बोर हो जाते हैं, बोर हो जाते हैं, अब हम उसके स्किप करके निकल जाते हैं, जिससे हमारा ऑडियंस रिटेंशन घट जाता है। तो हम ऐसा क्या वीडियो लेंथ रखें, वीडियो का क्या लेंथ रखें जिससे हमारा वीडियो को वॉच करे। सबसे बड़ा पॉइंट होता है वीडियो लेंथ। वीडियो लेंथ बहुत ही मार्केबल दो है दोस्तों, इस पर बहुत ही ज़रूर आप ध्यान दें। वीडियो लेंथ बहुत बड़ा मायने रखता है। मैंने खुद प्रैक्टिकल करके देख चुका हूँ। मेरा भी एक और चैनल है जिस पर मैंने वीडियो लेंथ पर काम किया हूँ, जिससे मेरा वीडियो viral हुआ है। वीडियो लेंथ में दोस्तों बहुत सारे पॉइंट्स हैं। पॉइंट्स क्या हैं, आप जब वीडियो का लेंथ 50 से 60 सेकेंड का अंदर रखते हैं तो उस पर क्या होता है कि ऑडियंस रिटेंशन अगर आपका 70% से भी नीचे भी रहता है फिर भी यूट्यूब उस वीडियो को रिकमेंड करती है, क्योंकि आपका वीडियो का लेंथ जो है 50 से 60 सेकेंड है। इसलिए अगर 70% से भी अगर रिटेंशन आपका कम रहता है फिर भी यूट्यूब वहाँ पर वीडियो को रिकमेंड करती है। लेकिन जो बेस्ट होता है 30 से लेके 50 सेकेंड के अंदर का, क्योंकि अभी बहुत सारे ऑडियंस हो गए हैं जो ज़्यादा आपके वीडियो पर एंगेज रहना नहीं चाहते हैं, वो चाहते हैं फटाफट जल्दी जल्दी मैं वीडियो देखूं और हमको जानकारी मिल जाए। इसलिए दोस्तों अगर पॉसिबल है तो 30 से 50 सेकेंड का वीडियो का ड्यूरेशन रखें। अगर इसके बीच में रखते हैं तो आपका 70 प्लस रहना चाहिए ऑडियंस रिटेंशन।
क्योंकि आप 30 सेकेंड 32 सेकेंड का वीडियो रखते हैं तो वहाँ पर क्या होता है कि ऑडियंस रिटेंशन आपका 70 से 80% जाता है। वहाँ पर भी आपको पॉइंट है। पॉइंट क्या है कि आपको किसी तरह ऐसा वीडियो बनाना होगा कि जिस पर आपको कम से कम ऑडियंस को 20 सेकेंड रोक के रख सके। अगर 20 सेकेंड ऑडियंस को रोक लेते हैं तो आपका ऑडियंस रिटेंशन बहुत ही बेहतर होता है। तब जाके आपको यूट्यूब वीडियो को रिकमेंड आगे करती है, शॉर्ट्स फीड से, आपका ब्राउज फीचर से, यूट्यूब रिकमेंडेशन से आपके व्यूज आते हैं। इसलिए दोस्तों हम लोग जितना चाहें वीडियो को जो लेंथ होता है उसको जितना हम कम रखें, जितना कम रखें उतना हमारा ऑडियंस रिटेंशन ज़्यादा आएगा, क्योंकि अभी के जो ऑडियंस हो गए हैं वो ज़्यादा देर वीडियो पर टाइम बिताना नहीं चाहते हैं। इसलिए हम लोग का जो शॉर्ट्स वीडियो है, शॉर्ट्स वीडियो पर हम लोग जितना ज़्यादा वर्क करते हैं तो उसका जितना चाहें हम लोग वीडियो का जो लेंथ होता है कम रख सके, ये आपके लिए बेहतर है। कम से कम 30 सेकेंड रहना चाहिए। तीस, 30 सेकेंड से आप ऊपर ही वीडियो लेंथ रखें, 32 सेकेंड रखें, 35 रखें, 40 रखें, वो आपके ऊपर है। आप जितना नीचे रख सकते हैं, जितना कम रख सकते हैं उतना बेहतर रहता है। तो दोस्तों यहाँ तक वीडियो में आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपको जैसे मैंने बताया था कि लास्ट में हम आपको बहुत एक मस्त ट्रिक बताने जा रहे हैं, ये चौथा Tricks है और इस पर आपको बहुत ही बहुत ही पेशेंस के साथ काम करना होगा दोस्तों। हमारा जो मेन पॉइंट है और मेन Tricks है पेशेंस। दोस्तों पेशेंस आपको रखना पड़ेगा, पेशेंस आप रखेंगे तभी जाके आप यूट्यूब पर सक्सेस हो सकते हैं। ऐसा नहीं है दोस्तों कि आज आप वीडियो डालें और कल आपका वीडियो viral हो जाएगा। नहीं दोस्तों, आपको यूट्यूब पर टाइम देना होगा, आपको आपके अंदर पेशेंस रहना ज़रूरी है। आप पेशेंस के साथ, रेगुलर के साथ, रेगुलर वीडियो आप इस पर अपलोड करते रहें, रेगुलर वीडियो अपलोड करें और निश्चित ही ये सब जो मैंने आपको बताया है Tricks, ये सब जो आपको सेटिंग्स बताए हैं वो आपको निश्चित ही आपके वीडियो को viral करेगी दोस्तों। ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है दोस्तों, मैं आपको इसका प्रूफ भी दिखाऊंगा। जो हम आपसे स्क्रीनशॉट शेयर करेंगे उसमें मैंने डिस्क्रिप्शन पर काम किया है, पेंसिल बटन पर काम किया है और टैक्स पर काम किया है और वीडियो लेंथ पर हमने काम किया है, जिससे हमारा वीडियो viral हुआ है। वहाँ पर भी हमने अपने पेशेंस को ध्यान में रखा, हमने पेशेंस रखा और रेगुलर वीडियो को अपलोड किया, जिससे हमारा वीडियो viral हुई। यूट्यूब हमारे वीडियो को रिकमेंड की, हमारे रिकमेंड से भी व्यूज आए हैं, हमारे ब्राउज फीचर से भी आए हैं और शॉर्ट्स फीड से भी आए हैं। तो दोस्तों सबसे बड़ा मेन पॉइंट होता है पेशेंस। आपको यूट्यूब पर आए हैं तो आपको पेशेंस के साथ काम करना होगा, पेशेंस के साथ इस पर आप वर्क करते रहें, निश्चित ही आपकी वीडियो viral होगी, ज़रूर होगी दोस्तों। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो दोस्तों वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। लाइक करने में कंजूसी नहीं कीजिएगा दोस्तों, आपका लाइक हमारे लिए इंप्रेशन आता है, हमारा हौसला बढ़ाता है दोस्तों। तो दोस्तों चैनल पर अगर पहली बार आप आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल पर दबा के ऑल पे क्लिक कर दीजिए, क्योंकि हम आपके लिए इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाते रहते हैं जिसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा दोस्तों। चलिए मिलते हैं दोस्तों अग-, अगले वीडियो में नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों।